Hey guys, this is Karishma Chauhan and welcome back to my channel. Let's make winter special healthy and delicious laddu. यहाँ पे हम बनाएंगे peanut jaggery laddu, जो कि यहाँ पे गुड़ मूंगफली के लड्डू भी हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ये लड्डू बनाने के बाद मैं दो बार और बना चुकी हूँ वीडियो शूट करने के बाद, जस्ट because मुझे इतने ज़्यादा डिलीशियस लगे और हेल्दी का तो पूछो ही मत, हेल्दी तो है ही ऑब्वियसली, इसमें गुड़ और मूंगफली दो ही इंग्रेडिएंट्स है, दोनों ही बहुत हेल्थ बेनिफिशियल है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, मूंगफली के जो दाने हैं उनको निकालना है और कढ़ाई में डालकर उन्हें अच्छे से भून लेना है। जब तक आपको इन्हें रोस्ट करना है, जब तक कि उन आपको जब हाथ में लेके देखें और उनका छिलका अच्छे से निकल रहा हो, तब तक आपको यहाँ पे इन्हें मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करना है। आपको अगर लगे कि इसका कलर चेंज हो गया है और आपने सीधा ही रख लिया और उसके छिलके बाद में ना निकले तो आपको डबल मेहनत करनी पड़ जाएगी, इसलिए आप ये चीज़ पहले ही चेक कर लें। आपको यहाँ पे क्या करना है, जब आपको लगे ना कि इसका कलर चेंज हो गया है, हल्का मतलब डार्क ब्राउनिश आ गया है, तो आपको यहाँ पे एक मूंगफली का दाना लेना है। लेने के बाद यहाँ पे चेक करना है। यहाँ पे मैंने इस दाने को चेक करा, यहाँ पे इसका छिलका नहीं निकल रहा था। तो उसके बाद मैंने क्या करा, मीडियम फ्लेम पर ही एक से डेढ़ मिनट के करीब मैंने और चलाया, अच्छे से रोस्ट करा और उसके बाद मैंने वापस से चेक करा। चेक करा तो हमारा छिलका निकल गया, मतलब हमारे मूँगफली के जो दाने हैं जितना रोस्ट करना था उतना रोस्ट हम कर चुके हैं। गैस ऑफ करा। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है एक कपड़ा, कपड़े के ऊपर सारे के सारे मूंगफली के दानों को हमें फैला देना है। तो अब आती है हमारी एकदम स्पेशल वाली ट्रिक, जिससे मूंगफली के सारे के सारे दानों का छिलका एकदम फटाफट से निकल जाएगा। आपको कपड़े को बंद करना है और बंद करने के बाद अच्छे से इसकी ऐसे मसाज करनी है हाथों से और रगड़ रगड़ के। आप ये प्रोसेस करेंगे ना, आपको मज़ा भी आएगा और फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो दाना है वो अपने आप ही छिलकों से अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे ये प्रोसेस करने में तीन से चार मिनट लगे, सारे के सारे छिलके अलग हो गए। एक दो कोई रह गया हो तो आप हाथ की मदद से हटा सकते हैं। तो बस अब अगले प्रोसेस में क्या करना है, आपके ये जो दाने हैं और छिलके हैं उनको अलग करना है। तो आप कोई भी छलनी ले सकते हैं इस टाइप की, जिससे हमारे जो दाने हैं वो छिलकों से अलग करने में बहुत आसानी रहेगी। एकदम झटपट से ये प्रोसेस हो जाएगा, आपको ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं फेस करनी पड़ेगी। तो छिलकों को रख देते हैं अब हम यहाँ पे साइड में। तो हमारे सारे के सारे मूंगफली के एकदम रोस्टेड दाने बिना छिलकों के तैयार है। मिक्सी के जार में हमें ऐड करना है। इसको ऐड करने के बाद ना एकदम दरदरा सा यहाँ पे पाउडर बनाना है, ज़्यादा फाइन नहीं आपको पाउडर बनाना, दरदरा सा जिसमें मोटे-मोटे दाने, मीडियम और छोटे दाने सारे के सारे टाइप के रहे, जिससे हमारे लड्डू है बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनते हैं, खाने में टेस्ट अच्छा आता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा डाला है घी और यहाँ पे एक कप हमने मूंगफली के दाने लिए थे। एक कप, एक उसी कप से एक कप से थोड़ा सा कम के करीब हमें यहाँ पे लेना है गुड़। गुड़ ऐड करने के बाद ना गुड़ जब अच्छे से मेल्ट हो जाए और मेल्ट होने के बाद ना आप यहाँ पे चेक कर लें गुड़ को, आ, कटोरी में पानी डालकर वो टूट रहा हो गुड़, तो उस टाइम हमें यहाँ पे मूंगफली के वो जो मिक्सचर है उसको ऐड कर देना, अच्छे से करना है मिक्स। मिक्स करने के बाद ना हल्के गरम गरम में आपको लड्डू बना लेने हैं। एक और चीज़ मैं आपको बता दे रही हूँ, अगर आपको कभी लगे कि आपका ये जो मिक्सचर है वो ड्राई हो गया या फिर लड्डू नहीं बन रहे हैं तो या फिर सख्त हो गया है, थोड़ा टाइट हो गया तो आप क्या करें, हल्का गुनगुना हाथ में पानी लें, इस जो मिक्सचर है उसके ऊपर छींटे दें और छींटे देने के बाद ना आपको एक बार अच्छे से और चला लेना है गैस के ऊपर। तो उससे ना क्या होगा, गुड़ जो अपना मॉइस्चर है वो रिलीज़ करेगा, उसकी वजह से हमारे लड्डू अच्छे से बाइंड हो जाएँगे। ये जब मैंने दूसरी बार लड्डू बनाए थे तो मेरे सामने ये प्रॉब्लम आई थी तो मैंने आपको सोचा मैं आपको बता दूँ। आप पानी के हल्के जब गैस में रखकर पानी के ऊपर से हल्के छींटे देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे तो आपके लड्डू अच्छे से बाइंड हो जाएँगे और बहुत अच्छी शाइन भी आएगी। ये तरीका आप यूज़ कर सकते हैं। तो फटाफट फटाफट से एक साइज़ के सारे के सारे लड्डू मैंने यहाँ पे बना लिए हैं। तो अब ना सर्विंग करने के लिए जब आप इस तरह से किसी के सामने सर्व करेंगे और उससे जेन्युइनली सर्विंग का प्रोसेस भी अच्छा लगेगा और इसका टेस्ट तो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। जब भी बच्चों को कुछ हेल्दी खाने का मन हो या फिर आपको बाहर की चीज़ें ना खिलानी हो तो बच्चों के लिए बनाएँ, बूढ़ों के लिए बनाएँ, अपने लिए बनाएँ, ज़रूर से बनाएँ। Thanks for watching the video.